हल्दी मिलक की रेज़िपी लेके आए हुँ आपको जितना गिलास दूद बनाना है अब मैंने गैस को कर लिया है और अब मैं इसमें थोड़ा इलाचे के दाने डाल रही हूं आप चाहे तो ये स्टेच कर सकते हैं अब मैं इसमें डाल रहे हूं, वन टीज्पून जितना डालचीनी का पाउडर, अगर आप चीनी यूज करना चाहते हैं, तो आपको इसी स्टेज में डालना है, और आप मैं डालरहे हूं इसमें कच्चा हल्दी एक चम्मच, एक बड़ा चम्मच, फ्रेंड्स कच्चा बहुत ज़्यादा बेनिफिट वाला होता है अगर आपके पास नहीं है तो आप हल्दी पाउडर जो यूज कर सकते हैं तो अब हम मैंने एक चमच कच्छा हल्दी इसमें डाल दिया है पीस के तो अब हम इसे हिला लेंगे अब देख सकते हैं हल्दी के डालते के साथ कितना अ अब इसमें उबाल भी आ गया है हम एक मिनट इसे उबाल लेंगे अब एक मिनट हो गया आप देख सकते हैं इसका रंग भी बहुत डार्क हो गया है अब हम गैस को कर देंगे बंद और इसे हम हलका ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे जब यह हलका ठंडा हो जाए तो नेत को चांन लेंगे अःफेंड आपको ज्यादा गरम में और बहुत ज़्वात ठंडा में हंप Kolleginnen नहीं मिलाना है अगाभ आप सवात के लिए हमी मिलाना चाहते है तो अप जैसे रहा काध घरम धुद पीते हैं बस उतना गरम हो जाए उसके बाद इसमें टेस्कर हल्दी हनी मिलाएं और इसे मिक्स कर लें उसके बाद अब हम इसमें थोरा दालचीनी का पाउडर उपर से डाल देंगे फ्रेइंज अब आपका हल्दी दुथ तएयार है आप इसे गर्मा गरम सर्फ कर सकते हैं तो SayaIND करते हूँ कि आपको हल्दी मिल्क बनाने का तरीका पसंद आया होगा और अज़र ट्राय करते हैं तो हमें कमेंट बाउक्स पहूश जरूर réuss कि आपको इस घल्दी मिल्क बनाने की रेसिपी कैसी लगी अगर पसंद आया है तो हमारे वीडियो को लाइक करें हमें सब्सक्राइब करें और बेल हैकल तो जरूर टैप करें ताकि इसी तरीके से नई इजी और आसान टिप्स हम आपके लिए हमेशा लाते रहें धन्यवाद हुआ हुआ है